हेलो दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, मैं आपके लिए लेके आ चुका हूं आपके अर्धवार्षिक परीक्षा 2022-23 का हिंदी साहित्य हिंदी लिटरेचर का क्वेश्चन पेपर क्लास ट्वेल्थ के लिए। और यह क्वेश्चन पेपर आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, तो जल्दी से इसके क्वेश्चनों को देख लीजिए। मैं इसके सभी सॉल्यूशन कराता जा रहा हूँ और याद भी कर लेना। तो देखिए दोस्तों, इसका जो पहला क्वेश्चन है आपका, मिर्ज़ापुर में पुरानी परिपाटी के बहुत बहुत ही प्रतिभाशाली कवि कौन हैं? तो कवि कौन है दोस्तों? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वामनाचार्य गिरी। क्या हो जाएगा? वामनाचार्य गिरी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, शामिल में पीर में ना राख भेद, शामिल में पीर ना राख भेद पंक्ति से क्या उद्धत है? तो क्या उद्धत है दोस्तों? तो इसमें क्या है, इसमें अगर कवि का नाम बता, रीति कवि, तो रीति कवि हैं, रीति युक्ति कवि क्या है? रीति युक्ति कवि यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, काव्य की आत्मा रस, काव्य की आत्मा रस के अपकर्षक क्या कहलाते हैं? तो क्या कहलाते हैं दोस्तों? दोष कहलाते हैं। अपकर्षक क्या कहलाते हैं? दोष। अपकर्षक का मतलब क्या होता है? दोष। नेक्स्ट है आपका, भारत, भरत राम का प्रेम तुलसीदास कृत रामचरितमानस के किस कांड में है? तो कौन सा कांड है वो? अयोध्या कांड। कौन सा कांड है? अयोध्या कांड इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यह फूस की राख ना थी, यह फूस की राख ना थी, उसकी अभिलाषाओं की राख थी। तो उसकी मतलब किसके लिए आया है? यह सूरदास के लिए आया है, क्योंकि सूरदास की जो झोंपड़ी थी वो जल गई थी, इसलिए यह आया है इसके लिए, सूरदास के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सत्य असत्य से है, आपको पता होना चाहिए। देवसेना का गीत प्रसाद के चंद्रगुप्त नाटक से लिया गया है, सत्य है या असत्य है? मैंने देखा एक बूंद कविता जीवन की क्षणभंगुरता को व्यक्त करती है, यह आपको बताना है सत्य है या असत्य है। प्रेम धन की छाया स्मृति के लेखन लेखक आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं। अब ये सत्य है या असत्य है ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट है, कवि निराला ने अपने पुत्री सरोज को का तर्पण अपने अपने क्या है दिन संचित पुण्य कर्मों से अर्पण के अर्पण द्वारा की, किया, तो सत्य है या असत्य? चलिए सत्य असत्य के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। काव्य की आत्मा रस उत्कृष्ट बढ़ाने वाले साधन क्या कहलाते हैं? तो काव्य की जो उत्कर्ष बढ़ाने वाले होते हैं उनको तो काव्य गुण कहते हैं, और अपकर्षक को क्या कहते हैं? दोष कहते हैं। तो इसको काव्य गुण कहते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका, तदपि दिन ही दिन होत झावरे मनहु कमल हिम हिम मारे, पंक्ति में कौशल्या किनके झावरे कुम्हलाने होने की बात कह रही है। तो इसका क्या हो जाएगा दोस्तों? कुम्हलाने मतलब घोड़े घोड़े की बात चल रही है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बालक बच गया निबंध का मूल प्रतिपाद क्या है? शिक्षा ग्रहण की सही उम्र व रटने की दोष पूर्ण प्रणाली का उजागर करना। नेक्स्ट है, ढेले चुन लो में लेखक किस विषय पर प्रकाश डाल रहा है? तो अंधविश्वासी मान्यताओं पर प्रकाश डाला जा रहा है। नेक्स्ट देखिए, समाचार लेखन में प्रयुक्त समाचार लेखन में प्रयुक्त छह लकारों में से नहीं है, कौन सा नहीं है? ये लकार है या ककार है, कमेंट में ज़रूर बताएँ। तो ये क्या हो जाएगा? कभी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, कभी। नेक्स्ट देखिए, हेमकुंडले ऊषा सवेरे, हेमकुंडले ऊषा सवेरे में कौन सा अलंकार है? तो हेमकुंभ, हेमकुंभ का मतलब होता है सोने रूपी क्या है? घड़ा, सोने रूपी घड़ा। तो रूपी जहाँ पे भी आता है वहाँ पे रूपक अलंकार होता है। नेक्स्ट है, दुख के जीवन की कथा के माध्यम से कवि क्या कहना चाहता है, ये क्वेश्चन है आपका। पसोवा नगर किसके लिए प्रसिद्ध है? तो जैन धर्म, जैन धर्म के लिए प्रसिद्ध है, वहाँ पे जैन मुनियों का मेला लगता है। नेक्स्ट है, तीर्थ स्थल है जैन धर्म का। पर्वतारोहण संस्थान से क्या आशय है? गोकुल तेजिन मधु मधुपुर बसरे कन अपजल लेल, यह नायक किस अपयश की बात कर रही है? तो यह आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की आत्म परिताप के उनके चरित्र किस उज्ज्वल उज्ज्वल पंछी की ओर संकेत करता है? मैं तो केवल निमित्त मात्र, अरुण के पीछे सूर्य था। व्यास जी के इस कथन से क्या आसपा क्या आशय है? समाचार लेखन की उल्टा प्रामाण शैली को समझाइए। माधुर्य गुण किसे कहते हैं, ये आपको बताना है। हेमसुता पतिवाहन प्रिय तुम इसमें रति न फोर, पंक्ति से क्या काव्य दोष है? बरसाती आंख के बादल बनते जहां भरे करुणा जल। उपयुक्त पंक्तियों में निहित काव्य सौंदर्य पर प्रकाश डालिए। घड़ी के पुर्जे कहानी का क्या उद्देश्य है, ये आपको बताना है। निबंधात्मक क्वेश्चन, यही दीप आ, यही दीप अध्येता क्या है ये कमेंट में बताएं। यही दीप अकेला होना चाहिए। कविता में कवि दीप ने दीप और के माध्यम से सम, समाज के संबंधों की क्या व्याख्या की है। नेक्स्ट है, संबदिया या फिर अथवा में दिया है संबदिया हरगोविंद के चारित्रिक विशेषताओं पर प्रकाश डालिए। सूरदास उठ खड़ा हुआ, आरे विजय गर्व की तरंग में राख ढेर के दोनों हाथों से उड़ाने लगा। इस कथन से सूरदास की मनोदशा कौन सी मनोदशा व्यक्त हुई है? या फिर अथवा में आप इसको कर सकते हैं, नीचे वाला भूप दादा सांप थे, छिपकली थे, वनमानुष थे या रोबोट थे। कथन से भूप सिंह का चरित्र चित्रण कीजिए। नेक्स्ट है आपका एक निबंध लिखना है आपको राष्ट्रीय स्वच्छता अभियान पे या योग पर या कोरोना महामारी या विद्यार्थी जीवन में इंटरनेट की भूमिका आपको बतानी है। तो इनमें से आपको किसी एक पर निबंध लिखना है। तो ये आपके क्वेश्चन होते हैं समाप्त। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.